Hello all of you, welcome to my channel. मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ चुकी हूँ एक कलेक्टिव रीडिंग जिसका टॉपिक रहने वाला है कि ईश्वर आपको क्या चेतावनी देना चाहते हैं, यानी कि डिवाइन स्पिरिट्स किस बारे में आपको अवेयर करना चाहते हैं, किस चीज़ के लिए आपको अटेंटिव करना चाहते हैं, ओके, या आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। ओके व्यूअर्स, तो ये रीडिंग जनरल रहेगी, हो सकता है आपसे रेजोनेट करे, हो सकता है ना भी करे, तो आपको ओपन माइंडेड होकर ये रीडिंग सुननी है। साथ ही साथ व्यूअर्स, ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है और सभी एज ग्रुप के लोगों के लिए है, चाहे आपकी कोई भी उम्र हो या आपका कोई भी ज़ोडिएक साइन हो, ये रीडिंग आपसे रेजोनेट कर सकती है। ओके व्यूअर्स, ये रीडिंग timeless रहेगी, which means जब भी आप इस वीडियो तक पहुंचेंगे, जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, ये आपके साथ तभी रेजोनेट करेगा। ओके, तो फिर चाहे आप इस वीडियो तक एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल, कितने भी महीनों या हफ्तों बाद आए हैं, ये रीडिंग आपसे तभी रेजोनेट करेगी जब आप इसे देख रहे हैं। ओके, अगर आप Dream tarot channel पर पहली बार आए हैं और आपने अब तक subscribe नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि subscribe करें Dream tarot channel को और बन जाएँ Dream tarot family का हिस्सा, क्योंकि मैं ऐसे ही डिफरेंट टॉपिक्स पर रीडिंग प्रोवाइड करती हूँ। रीडिंग्स के दौरान intuitive messages, channel messages and channel songs provide करती हूँ जो मैं नहीं चाहती कि आप मिस कर पाएँ, इसीलिए ज़रूर subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अगर आप बेल आइकन प्रेस करेंगे तो जो भी वीडियो मैं लेकर आऊँगी सबसे पहले वो आप देख पाएंगे। ओके, तो आइए <clears throat> देखते हैं कि डिवाइन आपको क्या चेतावनी देना चाहते हैं, ईश्वर आपको क्या चेतावनी देना चाहते हैं। Spirits, please guide us. Okay, actually दो कार्ड्स हैं और I will not take two cards. Spirits, please guide us. Okay, okay, चलिए सब और डीप जाने की कोशिश करते हैं। Let's see मोर, किस बारे में ईश्वर आपको चेतावनी देना चाहते हैं। ओके, ओके, मुझे गाइडेंस मिल रही है। I am feeling like कि मुझे इस डेक को यूज़ करना है। ओके, पहले व्यूअर्स में आपको, okay, give me a moment. Mother Earth, Peace keeper, okay, protection guardian. बहुत ही फेमिनाइन एनर्जी मुझे यहाँ पर you know मैं पिक कर पा रही हूँ। Feminine energy, even if you are male the energy is feminine. Okay, you have to be very soft and gentle these days. Okay, तो यहाँ पर ईश्वर आपको गाइड करना चाह रहे हैं। पहली बात तो ये व्यूअर्स बियॉन्ड इल्यूजन। ओके, तो यहाँ पर जितना आपको दिख रहा है या जो सिचुएशन आपको दिख रही है, जो परिस्थिति आपको दिख रही है, आप उसको एक इल्यूजन मात्र समझें और उसके पार देखने की कोशिश करें। यानी कि अगर आज कुछ हो रहा है तो सिर्फ उसमें मत खो के रह जाइए, कल वो क्या रूप लेगा उसको देखें, यानी कि बिगर पिक्चर को देखने की कोशिश करें। जो अभी सिचुएशन थोड़ी सी है वो उसको इल्यूजन समझिए आप। कहने का मतलब है यहाँ पे कि आज की समस्या आपके जीवन की रियलिटी नहीं है, कल मिलने वाला फल आपके जीवन की रियलिटी है। तो आज कोई प्रोसेस में हो सकते हैं आप, किसी जर्नी में हो सकते हैं। ओके, तो जब हम किसी प्रोसेस या किसी जर्नी में होते हैं तो अप्स एंड डाउन्स आते हैं, लेकिन अगर हम अब उन अप्स एंड डाउन्स को, उन स्ट्रगल्स को सीरियस बहुत लेंगे तो हम आगे कुछ अचीव नहीं कर पाएंगे, आगे कुछ you know प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर अगर ये आपके प्यार के बारे में है या आपके करियर के बारे में है, आपको ये चीज़ सीरियसली लेनी है कि अभी आने वाली परेशानियों को इग्नोर करना है, लाइक इग्नोर नहीं करना बट सीरियसली नहीं लेना है। कोई problem I, you are solving it, that's fine. अगर कोई परेशानी आई, आप उसे उस, उसको सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, ये अच्छी बात है, आप यही करेंगे, लेकिन उसको बहुत ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना है। ओके, क्योंकि ये सिर्फ एक प्रोसेस का पार्ट है, ये सिर्फ जर्नी का हिस्सा है। ओके, तो यहाँ पर आपको डिस्ट्रैक्शंस भी बहुत हो सकते हैं। अगर आप कोई करियर के गोल में हैं, यानी कि करियर गो, कोई अपने करियर का गोल अचीव करना चाहते हैं, या कोई आपका लव रिलेशन भी है, तो यहाँ पर डिस्ट्रैक्शन बहुत होंगे। अलग-अलग सलाह, अलग-अलग ऑप्शंस, अलग-अलग ओपिनियंस, सब कुछ आपके you know रास्ते में आएगा। आपको उसके बियॉन्ड देखना है। ओके, डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। दूसरी चीज़ मुझे यहाँ पर ये लग रही है कि जो भी ये डिस्ट्रैक्शंस आएंगे कहीं ना कहीं ये आपको रोकने की कोशिश करेंगे आगे बढ़ने से। चाहे आप अपने प्यार की तरफ आगे बढ़ रहे हो, चाहे आप अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ की तरफ आगे बढ़ रहे हो, या आप अपने करियर की तरफ आगे बढ़ रहे हो, या आप किसी भी फील्ड में, किसी भी क्षेत्र में आप अगर आगे बढ़ रहे हैं, तो यह मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको ये डिस्ट्रैक्शंस आपके लिए हर्डल का काम करेंगे। ओके, नाइन्टी परसेंट आपको रोकने की कोशिश की जाएगी, और वो ऐसे कि आप डिप्रेस हो जाएंगे, या आप सैड हो जाएंगे, या आप you know फ्रस्ट्रेटेड बहुत हो जाएँगे, अग्रेसिव बहुत हो जाएँगे। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो अगर आप अपने अंदर देखते हैं तो फ़ौरन उनको रोकिए, फटाफट उन पर you know रोकथाम कीजिए, क्योंकि ये आपको आगे बढ़ने से रोक देंगी और ये चीज़ें आपके डिस्ट्रैक्शन होने की वजह से भी हो सकती हैं। ओके, तो यहाँ पर मैसेज है go with the flow, going with the flow, यानी कि जिस डायरेक्शन में आपको ले जाया जा रहा है आप उस डायरेक्शन में जाइए, बिना डाउट करिए, डाउट बिना कीजिए, डाउट बिना कीजिए <laughs> बिना डाउट करिए आप उस डायरेक्शन में जाइए जिस डायरेक्शन में आपको ले जाया जा रहा है, means go with the flow. Okay, यहाँ पर आपका डाउट ही आपको रोक सकता है। दूसरी चीज़ मुझे ये लग रही है कि आपको फियर है, आपको डर है कि am I on the right path और नॉट, क्या मैं सही रास्ते पर हूँ या नहीं, क्या मैं सही डायरेक्शन पे हूँ या नहीं। तो यहाँ पर आपको गाइडेंस मिल रही है कि हाँ आप सही डायरेक्शन में हैं। या अगला मैसेज यहाँ पर है व्यूअर्स, द सोर्स. तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको you know एनर्जी अपनी रिचार्ज करने की ज़रूरत है। कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि आपको मेडिटेट करने की ज़रूरत है, ओके, डिवाइन से कनेक्ट करने की ज़रूरत है, ओके। यहाँ पर अगर आप कनेक्ट करेंगे डिवाइन से, मेडिटेट करेंगे तो स्पिरिट्स एंड डिवाइन आपकी एनर्जी को, आपकी एनर्जी की वाइब्रेशन को काफ़ी हाई कर देंगे, ओके। आप काफ़ी हाई वाइब्रेशनल बीइंग हो जाओगे, यानी कि आपकी जो एनर्जी अभी एग्जॉस्ट हो गई है वो रिचार्ज हो जाएगी। और बहुत ज़रूरी है कि अभी आपकी एनर्जी रिचार्ज हो, क्योंकि मुझे आपकी एनर्जी एग्जॉस्ट लग रही है, जैसे कोई बहुत थका हुआ टायर्ड इंसान, ऐसे मुझे आपकी एनर्जी इस वक्त लग रही है। तो इसीलिए आपको मेडिटेट करने की ज़रूरत है। अलग अलग प्रकार के मेडिटेशंस होते हैं, तो आप वो कीजिए जो आप बिगिनिंग से कर सकते हैं, लाइक अ बिगिनर। अगर आप शुरू, आप, अगर आप अभी शुरू कर रहे हैं तो एज अ बिगिनर आप ऐसे कर सकते हैं, ओके। फिलहाल जब आप मेडिटेट करें तो आपको कुछ इमेजिन, कुछ विजुअलाइज अभी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट सिट क्वाइटली विदाउट, चलिए मैं इस बारे में एक अलग से वीडियो बना के बता दूंगी कि how to meditate, but यहाँ पर आपको अपनी एनर्जी रिचार्ज करने की ज़रूरत है। अपने आप को डिवाइन से कनेक्टेड रखिए। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है मदर, मदर अर्थ का कार्ड है वो, ये मुझे तीनों कार्ड्स बहुत फेमिनाइन एनर्जी दे रहे हैं। फेमिनाइन एनर्जी मतलब जो भी you know थोड़ा सा भी मैस्कुलाइन है, थोड़ा सा भी हार्ड है, थोड़ा सा भी you know मैं कहूँ कि थोड़ा you know rule, power, strength, इन चीज़ों को दिखाता है, इनसे आप थोड़ा दूर रहिए। रूल करना, रूल करने की एनर्जी आपकी, पावर की energy, power struggle, strength, you know fights, aggression, you know ये सब एंगर, इन सबसे आप थोड़ा अपने आप को बचा के रखिए। मैं मानती हूँ कि ये ऐसे इमोशंस ऑफ कोर्स आपको फील हो सकते हैं, लेकिन अभी ठीक नहीं है। अभी यहाँ पर बहुत ज़रूरी है आपके लिए to hold and to maintain the feminine energy in yourself. कहीं ना कहीं आपके अंदर मैस्कुलाइन एनर्जी का जो पोर्शन है, या मैं जो कहूँ बैलेंस है, बैलेंस है, वो फेमिनाइन एनर्जी का कम हो गया है और मैस्कुलाइन एनर्जी ज़्यादा है। तो यहाँ पर आपको बैलेंस करना है, इसीलिए आपको सलाह दी जा रही है, आपको कहा जा रहा है कि आपको फेमिनाइन एनर्जी यानी कि थोड़ा सॉफ्ट स्पोकन, थोड़ा पोलाइट, थोड़ा जेंटल, थोड़ा you know comfort comfortable and relax या ऐसी कुछ एनर्जी में आपको आना है, ओके, ताकि आपका ये जो मैस्कुलाइन और फेमिनाइन का बैलेंस हो जाए आपके अंदर, ठीक है। क्योंकि अगर ये नहीं होता है तो चेतावनी कुछ इस तरीके की है कि आप सोचेंगे कि मैं दूसरे को नुकसान पहुंचा रहा हूं, लेकिन आप अंत में खुद को पहुंचा रहे होंगे, ठीक है। तो जैसे कि लड़ाई लड़ते लड़ते किसी के क्षेत्र में चले जाना, किसी और कंट्री में चले जाना, लड़ते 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 लड़ते, और फिर ये देखना कि मैं ही यहाँ फंस गया हूँ, मैं तो यहाँ लड़ते लड़ते आया था लेकिन अब I am stuck. तो ऐसा ही मैं आपको बोल रही हूँ कि अगर आप मैस्कुलाइन एनर्जी को कैरी करके रखेंगे और उसको मेंटेन नहीं करेंगे फेमिनाइन के साथ, तो कहीं ना कहीं आप कुछ ऐसे काम करेंगे जो आपको लगेगा कि आप रूल कर रहे हो, आप पावरफुल हो रहे हो, आप विन कर रहे हो, बट एट the and आपको एहसास होगा कि कुछ ऐसा खास फ़ायदा हुआ नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात है। साथ ही साथ ये है कि आपको ना कि सिर्फ अपने आप को प्यार करना है, सेल्फ लव करना है, बाकी आपको अपने आसपास के लोगों की भी केयर करनी है। चाहे आपके आसपास पेट है, कोई एनिमल्स हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, फैमिली हैं, सबका आपको you know care, सब, सबके लिए केयरिंग रहना है, सबके लिए लविंग रहना है, ओके। ये टाइम, ये क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो इससे आपको भी बहुत हेल्प होगी, ओके, क्योंकि जैसी एनर्जी आप you know देते हैं वैसे ही आप रिसीव करते हैं। साथ ही में यहाँ पर कार्ड है पीस कीपर का, यानी कि जो शांति बनाए रखता है। तो वही आपसे मैंने अब तक कहा, let go of the need to be right. कई बार ऐसा हो सकता है कि आप किसी ऐसी सिचुएशन में फंस जाएंगे जहां पर आप सही हैं, आप सही पक्ष रख रहे हैं, सही बात कर रहे हैं, आपका पॉइंट ऑफ व्यू सही है, लेकिन फिर भी कोई आपकी बात काटेगा, कोई आपकी बात को इग्नोर करेगा या आपकी बात को वैल्यू नहीं देगा कोई, तो हो सकता है कि आपको गुस्सा आ जाए, ओके। आप कोई डिसीजन लेने की सोचें या आप कोई ऐसा कुछ बुरा बोलने की सोचें, ऐसा भी हो सकता है। तो यहाँ पर आपको शांति बनाए रखने के लिए ये प्रूव करना ज़रूरी नहीं, आप, आपको यहाँ पर शांति बनाए रखनी है और इसीलिए आपको ये प्रूव करना ज़रूरी नहीं है कि आप सही हैं, ओके। आप सही हैं, आप जानते हैं ये बात सही है, इतना काफ़ी है। आपको ये प्रूव करना नहीं है, क्योंकि अगर आप सही हैं, ये बात प्रूव करने में अगर शांति भंग हो जाती है तो फिर वो आपके लिए ही अच्छा नहीं है। तो यहाँ पर आपको पीस कीपर के लिए कहा जा रहा है, यानी कि पीस बना के रखनी है, शांति बना के रखनी है। और अगर आप सही भी हैं और कोई नहीं मानता है तो भी आपको अपने आप को सही प्रूव करने की you know लड़ाई नहीं लड़ने लगना है, ये है।
साथ ही यहाँ पर प्रोटेक्शन गार्जियन का कार्ड है, ड्रॉप योर शील्ड्स। कहीं ना कहीं आप बहुत डरे हुए लग रहे हो। प्रोटेक्शन गार्जियन जो है वो आपको बोल रहे हैं कि आप सेफ हैं, आप प्रोटेक्टेड हैं और प्रोटेक्शन गार्जियन आपको खुद प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने शील्ड्स ड्रॉप कर सकते हैं, यानी कि जो भी आपने अपने लिए कवच बनाया हुआ है, चाहे वो मतलब आप बहुत डिफेंसिव हो रहे हो जिस भी चीज़ को लेकर, आपको इतना डिफेंसिव होने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपने आप को लेकर इतना प्रोटेक्टिव, ओवर प्रोटेक्टिव होने की ज़रूरत नहीं है। यह कोई आपको हर्ट नहीं कर पाएगा। ओके, आपकी इमोशंस, आपकी फीलिंग्स, आपको you know कोई ऐसे हर्ट नहीं कर पाएगा कि आपको दुख पहुंचे या आप you know depress हो जाओ, कोई कर नहीं पाएगा, प्रोटेक्टेड हैं आप। या पर आपको डिवाइन पर फेथ रखना है और अपना ये जो डर है ये ख़त्म करना है। कहीं ना कहीं ये डर भी आपका एक हर्डल बन रहा है कि आप डरते हैं कि आपको कोई हर्ट कर देगा। मुझे लग रहा है कि आपको ज़्यादा डर इस बात का है कोई आपका भरोसा तोड़ देगा, आपको कोई इमोशनली हर्ट कर देगा। तो यहाँ पर आप you know अगर आपने कोई एक बाउंड्री बना रखी है, कोई बाउंड्री बना रखी है अपने दिल के आसपास कि कोई आपके दिल तक ना पहुँच पाए, कोई आपको हर्ट ना कर पाए, तो अब अपने सारे डिफेंसिव you know equipments और ये <laughs> सब चीज़ आप you know drop कर सकते हैं क्योंकि आप यहाँ सेफ हैं। ओके, डिवाइन आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, प्रोटेक्शन गार्डियन आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। इट्स जस्ट दैट कि अपनी एनर्जी को मेंटेन रखिएगा, मैस्कुलाइन ज़्यादा नहीं होने दीजिएगा क्योंकि मुझे ऑलरेडी लग रही है काफ़ी आपके अंदर ये एनर्जी। ओके, तो बैलेंस मेंटेन कीजिए तभी फ्रूटफुल रहेगा। आई होप ये रीडिंग आपसे रेजोनेट की है, इस रीडिंग ने आपको थोड़ा बहुत गाइड किया है। अगर किया है तो प्लीज़ मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब करें Dream tarot channel को और बन जाएं Dream tarot फैमिली का हिस्सा। ओके व्यूअर्स, क्योंकि मैं ऐसे ही डिफरेंट टॉपिक्स पर रीडिंग लेकर आती रहती हूँ। रीडिंग्स के दौरान intuitive messages, channel messages and channel songs provide करती हूँ जो मैं नहीं चाहती कि आप मिस कर पाएँ। इसीलिए सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी मैं कोई रीडिंग लेकर आऊँ सबसे पहले आप उसे देख पाएँ। ओके व्यूअर्स, तो चलिए मिलते हैं अगली रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय फैमिली।